नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं BF UTILITIES LTD के बारे में, जिनके आज ही रिजल्ट जारी हुए हैं। तो जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। ये हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट, आंकड़े दिए गए हैं लाख में। सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट को समझ लेते हैं। जो आंकड़े आपको सबसे लास्ट में दिखाई दे रहे हैं वो मार्च 20 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। जो सेकंड नंबर पे दिखाई दे रहे हैं वो दिसंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट हैं, और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो मार्च 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो अब बात करते हैं टोटल रेवेन्यू की। मार्च 20 क्वार्टर में रेवेन्यू थे 20,878 लाख के, जो कि दिसंबर 20 क्वार्टर में 11,815 लाख के हो गए, और मार्च 21 क्वार्टर में ये रेवेन्यू 11,591 लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम मार्च 20 क्वार्टर से मार्च 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में बात करते हैं तो हमें रेवेन्यू कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि दिसंबर 20 क्वार्टर से मार्च 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी रेवेन्यू घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। तो मार्च 20 क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे 20,707 लाख के, जो कि दिसंबर 20 क्वार्टर में 9,908 लाख हो गए, और मार्च 21 क्वार्टर में ये 9,720 लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम मार्च 20 क्वार्टर से मार्च 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस की बात करें तो वहाँ भी काफ़ी ज़्यादा कमी होते हुए दिखाई दे रही है। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो यहाँ भी हमें एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम और एक्सपेंसेस दोनों ही घटे हैं। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को। तो बात करते हैं सेवेंथ नंबर पॉइंट की, profit oblique loss before tax. March 20 quarter में 2,365 लाख के लॉस थे, जो कि दिसंबर 20 क्वार्टर में 1,907 लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए, और मार्च 21 क्वार्टर में ये 1,871 लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए। तो यहाँ पर अगर हम ईयर ऑन ईयर में देखते हैं मार्च 20 क्वार्टर से मार्च 21 क्वार्टर को, तो यहाँ हमें जो है प्रॉफिट बिफोर टैक्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि कंपनी जो है लॉस से प्रॉफिट में दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम एलेवेंथ नंबर पॉइंट को देख लेते हैं, net profit oblique loss for the year को। तो मार्च 20 क्वार्टर में 2,554 लाख के लॉस थे, जो कि दिसंबर 20 क्वार्टर में 1,710 लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए, और मार्च 21 क्वार्टर में ये प्रॉफिट 1,821 लाख के हुए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं ईयर ऑन ईयर में कंपनी के परफॉर्मेंस को, तो 171% की वृद्धि हमें दिखाई दे रही है प्रॉफिट्स में। तो कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर हुआ है, क्योंकि कंपनी के जो प्रॉफिट हैं वो 171% बढ़े हैं ईयर ऑन ईयर में। और अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें जो प्रॉफिट है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो अगर हम ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो काफ़ी शानदार नजर आ रही है, रिजल्ट काफ़ी अच्छे नजर।